नमस्कार, स्वागत है आपका L M skills academy में। मैं हूं एम डी मुन्ना। इस फ़ोटो का अगर हम फाइल साइज़ देखें तो ये है अभी nine point three M B का। पर अगर हमें ऐसी ज़रूरत पड़े कि हमें किसी फ़ोटो की साइज़ को कम करना है तो वो हम कैसे करेंगे? फ़ोटो की साइज़ कम करने के लिए आप दो चीज़ कर सकते हैं। या तो फ़ोटो का आप हाइट और विड्थ को कम कर दें, या तो आप फ़ोटो की क्वालिटी को जो है Compress करके कम कर दें। तो इसको करने के लिए हमारे पास एक ऐप है। इस ऐप के अंदर आप फ़ोटो का क्वालिटी भी Compress कर सकते हैं और आप फ़ोटो का जो डायमेंशन होता है उसको भी आप Resize कर सकते हैं। ये ऐप डाउनलोड करने के लिए जो है आपको प्ले स्टोर पे जाना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है Lit photo. Lit photo आप टाइप करेंगे तो आपको ये दिखेगा photo compress and resize का ऑप्शन। तो यहाँ पर आप इसे जो है टैप करें। ये ऐप जो है अभी यहाँ पर मैंने इंस्टॉल करके रखा हुआ है अपने फ़ोन पे, इसलिए मुझे यहाँ ओपन बटन दिख रहा है, बट आपके फ़ोन में आपको यहाँ पर इंस्टॉल बटन दिखेगा। तो इंस्टॉल बटन पे क्लिक करके आप इस ऐप को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लें। इंस्टॉल करने के बाद जो है आपको आपके फ़ोन में यहाँ Lit photo का जो आइकन दिखेगा उस पर टैप करना है और ये ऐप आपके फ़ोन में इस तरह से ओपन हो जाएगा और आपको तीन ऑप्शंस दिखेंगे, compress photos, resize photos and crop photos. तो इस ऐप के अंदर आप ये तीन काम कर सकते हैं। फ़ोटो की क्वालिटी को Compress कर सकते हैं, फ़ोटो का डायमेंशन को आप Resize कर सकते हैं और किसी भी फ़ोटो को आप क्रॉप कर सकते हैं। अब इसमें कुछ ऑप्शन है जो मैं आपको पहले बता दूं। आप यहाँ ऊपर मेनू पे जाइए और यहाँ पे सेटिंग्स का ऑप्शन दिया हुआ है, तो इस सेटिंग्स पर आप टाइप कीजिए। यहाँ पर आप देखिए तीन अलग अलग लोकेशन वाले ऑप्शन दिए हुए हैं कि फ़ोटो जो आप Compress करेंगे वो कहाँ पर सेव हो, फ़ोटो आप Resize करेंगे तो वो कहाँ पर सेव हो और फ़ोटो आप क्रॉप करेंगे तो वो कहाँ पर सेव हो। तो Compress, Resize और क्रॉप फ़ोटोज़ के लिए आप लोकेशन सेट कर सकते हैं कि आप अपने फ़ोन में इन तीनों चीज़ों के लिए कहाँ पर सेव करना चाहते हैं। तो अगर हम चाहते हैं कि जो भी फ़ोटो हम Compress करें उसको हम एक अलग फ़ोल्डर में सेव करें, तो आप यहाँ पर इस पर टैप कीजिए और आपके फ़ोन में जो भी फ़ोल्डर्स हैं आप उसमें से किसी भी फ़ोल्डर को आप सेलेक्ट कर सकते हैं। मान लीजिए मैं चाहता हूँ कि मैं सारे Compress फ़ोटोज़ को पिक्चर्स फोल्डर के अंदर सेव करूँ, तो यहाँ पर मैं इस तरह से पिक्चर्स फोल्डर के अंदर आ गया और इसे सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देखिए वो पिक्चर्स यहाँ पर हमें लोकेशन में दिख रहा है। तो इस तरह से आप बाकी चीज़ों के लिए भी लोकेशन सेट कर सकते हैं। अब बैक करते हैं और वापस आते हैं यहाँ पर। यहाँ ऊपर राइट साइड में देखिए रिजल्ट फोल्डर का ऑप्शन दिया हुआ है। तो रिजल्ट फोल्डर पे आप जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो है आपको जितने भी आपने आउटपुट निकाले होंगे, मतलब चाहे आप फ़ोटो Compress करें या फ़ोटो को Resize करें या फिर आप क्रॉप करें, जो भी आउटपुट आएगा वो सारा कुछ आपको इस एक फोल्डर के अंदर दिखेगा। अब देखते हैं कि इस ऐप को यूज़ कैसे करना है। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि फ़ोटो को Compress कैसे करते हैं। तो photo compress करने के लिए Compress फ़ोटोज़ पे टैप कीजिए और यहाँ पे जो है मैं आपको उस फ़ोटो को ही Compress करके दिखाता हूँ जो फ़ोटो हम अभी देख रहे थे। तो यहाँ ये फ़ोटो है नाइन एम बी का दिख रहा है हमें साइज़ यहाँ पर, और इसका आप देखिए नीचे डायमेंशन भी लिखा हुआ है कि forty six hundred eight by thirty four hundred fifty six, ये इसका डायमेंशन दिया हुआ है। तो अभी हम डायमेंशन पे काम नहीं करने जा रहे हैं, अभी हम इसकी क्वालिटी पे काम करने जा रहे हैं। हम इसकी क्वालिटी को Compress करेंगे। तो इस पर टैप करेंगे और ये सिलेक्ट करेंगे यहाँ से, तो ये फ़ोटो सेलेक्ट हो गया। अब जो है यहाँ पे पूछ रहा है कि कंप्रेशन मोड क्या रखना है, बाय क्वालिटी या बाय साइज़। तो ये क्या चीज़ है, फ़ोटो की जो भी पूरी क्वालिटी है उसमें से आपको कितनी क्वालिटी जो है रखनी है। आप अस्सी परसेंट क्वालिटी चाहते हैं या फिर आप पचास परसेंट क्वालिटी रखना चाहते हैं, ये हम यहाँ से सेट कर सकते हैं। और यहाँ नीचे लिखा हुआ है मेंटेन रेजोल्यूशन, तो आप जो उसकी रेजोल्यूशन है जो अभी हम देख रहे थे फोर थाउजेंड के ऊपर जो हमें साइज डायमेंशन दिख रहा था, हम उस चीज़ को मेंटेन करना चाहते हैं या उस चीज़ को हम कम कर सकते हैं। हो सकता है कि हम डायमेंशन को फिक्स रखना चाहते हैं लेकिन सिर्फ फ़ोटो का जो क्वालिटी है वो जो है कम करना चाहते हैं, तो उस तरह से भी कंप्रेशन हो जाएगा। साइज़ पे अगर हम आएँ तो यहाँ पे हम डायरेक्ट फ़ोटो बताएंगे ऐप को कि हमें फ़ाइल की साइज़ कितनी चाहिए। जैसे गवर्नमेंट एग्ज़ाम्स में क्या होता है कि उनको चाहिए होता है कि आपकी फ़ाइल्स का जो फ़ोटो का जो फाइल साइज़ है वो हंड्रेड के बी से ऊपर ना हो या हंड्रेड ट्वेंटी के बी से ऊपर ना हो या फिफ्टी के बी से ऊपर ना हो। तो उस तरह की चीज़ जो है हम यहाँ पे सेट कर सकते हैं कि अगर हमें मान लीजिए चाहिए कि हंड्रेड के बी से नीचे ही रखना है तो हम यहाँ पर जो है इसको इस तरह से स्लाइडर को ड्रैग करके हंड्रेड के बी से नीचे तक का फाइल साइज रख सकते हैं। अब इसके लिए जो भी क्वालिटी होनी होगी फ़ोटो की, चाहे वो अस्सी परसेंट कम करना है या साठ परसेंट कम करना है, वो ऐप ऑटोमेटिक जो है उसके अकॉर्डिंग सेट कर देगा। बट जो फाइल का साइज़ होगा उसको जो है अस्सी के बी तक ही रखेगा। तो ये चीज़ हम यहाँ से बहुत ही ईजिली कर सकते हैं। आप चाहे तो इसको रेजोल्यूशन को कम भी कर सकते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली जब फ़ोटोज़ का क्वालिटी कम होगा तो जो हाइट और डायमेंशन अगर फुल हम रखेंगे तो वो थोड़ा सा हमें फटा हुआ दिखेगा, क्लियर नहीं दिखेगा। अब यहाँ स्टार्ट कॉम्प्रेसिंग पे आप टैप कीजिए और फ़ोटो जो है Compress होकर आपके सामने आ जाएगी। और यहाँ ऊपर लिखा हुआ है ये कि फ़ोटो जो है Compress हो गई है और उसका फाइल नेम क्या दिया हुआ है वो भी लिखा हुआ है। अब इस पर जो है हम टैप करेंगे तो अब ये फ़ोटो जो है Compress photo है। तो यहाँ पर देखिए इसने इसकी क्वालिटी पे थोड़ा वर्क किया है और थोड़ा सा हमें यहाँ पर फ़ोटो ब्लर दिख रहा है क्योंकि हमने फ़ोटो का डायमेंशन जो है कम नहीं किया है, हमने रेजोल्यूशन को जो है मेंटेन करके रखा हुआ है। बट स्टिल फ़ोटो की आप जो फाइल साइज़ है उसको आप देखिए, फ़ोटो की फाइल साइज़ जो है नाइन एम बी थी, अभी ये हंड्रेड सिक्स के बी हो गई है। तो कितना ज़्यादा जो है फ़ोटो का फाइल साइज़ जो है कम हो गया है। तो इसने क्या किया है, हमने एटी के बी तक का फाइल साइज़ दिया था, बट स्टिल जो है इसने हंड्रेड सिक्स के बी तक ही सेट किया है। मतलब एटी के बी तक जो है ये ऐप जो है इसको इस फ़ोटो का जो भी डायमेंशन था उसके अकॉर्डिंग सेट नहीं कर पाया, बट स्टिल इसने इसको बहुत कम कर दिया है। अब जो है हम देखते हैं कि resize कैसे करना है फ़ोटो को। तो resize के लिए भी सेम तरीका है, आपको जस्ट यहाँ पर आकर सेलेक्ट करना है कि फ़ोटो कौन सा आप यूज़ करना चाह रहे हैं। तो हम सेम फ़ोटो को ही सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पे चेक करते हैं। और यहाँ पर आप resize मोड में क्या दिया हुआ है, या तो आप पिक्सल के अकॉर्डिंग इसको चेंज कर सकते हैं या तो आप परसेंटेज के अकॉर्डिंग इसको resize कर सकते हैं। तो अगर आप परसेंटेज के अकॉर्डिंग resize करेंगे तो four thousand by three thousand का जो भी फिफ्टी परसेंट होगा उसके अकॉर्डिंग डायमेंशन ये चेंज कर देगा। अगर आप पिक्सल पर आएंगे तो यहाँ पर जो है आपको खुद से देना पड़ेगा कि आप कितनी हाइट रखना चाहते हैं और कितनी विड्थ रखना चाहते हैं। तो अगर आप मेंटेन एस्पेक्ट रेशियो को ऑन रखेंगे, जैसे यहाँ पर अभी ये ऑन है, तो तो आपको डायमेंशन में सिर्फ एक ही वैल्यू चेंज करनी है, या तो आप विथ विथ चेंज करेंगे या तो आप हाइट चेंज करेंगे। अगर आप चाहते हैं कि आपको जो फॉर्म भरना है गवर्नमेंट का उसमें फिक्स दिया है कि भाई यही हाइट चाहिए और यही विड्थ चाहिए, तो उस केस में आप क्या करेंगे, आप इस एस्पेक्ट रेशियो को ऑफ कर देंगे और यहाँ पर जो है आप खुद से हाइट और विड्थ सेट कर देंगे। मान लीजिए आप six hundred six hundred width रखना चाहते हैं और एट हंड्रेड हाइट रखना चाहते हैं, तो इस तरह से आप मैनुअली यहाँ पे सेट कर देंगे और उसके बाद जो है आप स्टार्ट रिसाइजिंग पे टैप कर देंगे, फ़ोटो जो है resize हो जाएगा। अब यहाँ पर हम टैप करेंगे तो देखिए इसने फ़ोटो का रेजोल्यूशन जो है चेंज कर दिया है, जो कि है six hundred by eight hundred और इसके अकॉर्डिंग जो फ़ोटो का साइज़ है three hundred seven K B वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। वापस बैक करते हैं। यहाँ पे अगर आप डिलीट करना चाहो इसे तो आप यहाँ डिलीट का बटन दिया हुआ है, आप इसे क्लिक करके डिलीट भी कर सकते हैं। अगर आप रिजल्ट फोल्डर पे आएँ तो आपको वो सारे रिजल्ट दिखेंगे जो अभी हमने यहाँ पर क्रिएट किए थे, Compress photo का भी और resize photo का भी। इनको आप डिलीट करना चाहें तो आप इनको सिंपली टैप करके इस तरह से सिलेक्ट कर सकते हैं और डिलीट पे प्रेस करेंगे तो कंफर्म करेंगे यहाँ पर और फ़ोटो जो है डिलीट हो जाएगी। तो इस तरह से जो है आप इस ऐप का यूज़ करके किसी भी फ़ोटो को Compress कर सकते हैं, resize कर सकते हैं। इस ऐप को यूज़ करने के लिए इंटरनेट ज़रूरी नहीं है, आपको सिर्फ ये ऐप एक बार इंस्टॉल करना है और उसके बाद आप बिना इंटरनेट के भी इस ऐप को यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और अगर आपने ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो के नीचे आपको एक सब्सक्राइब का बटन दिखेगा, उस बटन पे आप टैप करके ये चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह के जो भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आगे अपलोड हों उसकी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती जाए। एंड आज की इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।